Hello my dear friends, मैं हूं UZMA, आपकी computer trainer, और आप देख रहे हैं CKC, that is computer knowledge centre, where your dreams come true. तो आज हम फंडामेंटल स्टार्ट कर रहे हैं, यानी इंट्रोडक्शन ऑफ कंप्यूटर का जो टॉपिक है उसे स्टार्ट कर रहे हैं। उसमें आपको कंप्यूटर बेसिक्स के साथ साथ जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है नंबर सिस्टम, वो पढ़ाने वाले हैं हम आगे। तो अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आपको वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक एंड शेयर करिए, और कोई भी प्रॉब्लम आती है तो प्लीज़ कमेंट करिए। मैं आपकी कोई भी प्रॉब्लम जो भी आपके कोर्स से रिलेटेड होगी उसे सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगी। ओके।
Memory storage unit, memory यानी कि कंप्यूटर का स्पेस या स्टोरेज, ठीक है। उस स्टोरेज को हम मेज़र कैसे करते हैं? जैसे हमें कोई सामान लेना होता है, जैसे कि हमें कोई सॉलिड चीज़ लेनी है तो हम कहते हैं एक किलो दे दो, दो किलो दे दो, या फिर हमें एक कपड़ा लेना है तो हम कहेंगे पाँच मीटर दे दो, छः मीटर दे दो। अगर हमें कोई लिक्विड चीज़ लेनी है तो हम कहते हैं इतने लीटर दे दो। बट यहाँ पर जो हम मेमोरी ख़रीदते हैं, जैसे हमारे हार्ड डिस्क की होती है या फिर रैम में भी होती है, तो हम हार्ड डिस्क की बात कर लेते हैं। हार्ड डिस्क के अकॉर्डिंग अगर हम बात करते हैं तो स्टोरेज है तो कितना डेटा हम उसमें स्टोर करके रखते रख सकते हैं या कितना डेटा हमें रखना है, तो उसके लिए हमारे पास कितना होना चाहिए स्टोरेज, तो वो मालूम करने के लिए आज हम यहाँ पर स्टोरेज यूनिट देखने जा रहे हैं। तो ये जो आपका डॉट होता है, ठीक है, अब ये डॉट आप ये मत समझिएगा कि कीबोर्ड से टाइप किया है डॉट। मान लीजिए आपने एक पेन का डॉट लगाया, उस पेन के डॉट के पीछे जो स्पेस है उस डॉट की बात मैं कर रही हूँ, उस स्पेस की, ओके। तो उस स्पेस को हम क्या बोलते हैं, बिट बोलते हैं। तो बिट जो है सबसे स्मॉल यूनिट है, ओके। इसी तरह से अगर ये वन बिट जो है वो एक बिट होता है, वन डॉट एक बिट होता है। इसी तरह से अगर हम फोर डॉट लगाएं, वन टू थ्री फोर, तो ये जो स्पेस होगा ये फोर बिट होगा और इसे निबल बोलते हैं, ओके। यानी कि four bit is equal one nibble. अब इसी तरह से फोर से हम फोर डॉट और अगर इसी में लगा दें तो ये हमारा हो जाता है एट बिट। एट बिट यानी कि टू निबल्स यानी कि वन बाइट, ओके। यानी कि टू निबल्स जो है वो वन बाइट के बराबर होते हैं या एट बिट जो है वो वन बाइट के बराबर होता है। ये वन बिट जो होता है या ये वन बाइट का जो स्पेस होता है ये हमारा एक लेटर के लिए होता है। यानी कि अगर हमें कंप्यूटर में एक लेटर लिखना है तो हमारे पास एट बिट होने चाहिए या फिर वन बाइट स्पेस होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट है वन ज़ीरो टू फोर बाइट। अगर आपकी एक हज़ार चौबीस बाइट का स्पेस है, यानी कि वो स्पेस जहाँ पर एक हज़ार चौबीस लेटर लिखे जा सकते हैं, अल्फ़ाबेट लिखे जा सकते हैं, वो स्पेस हमारा कहलाता है वन किलो बाइट। ओके, जिसे हम वन के बी भी बोलते हैं। इसी तरह से वो स्पेस जहाँ पर वन ज़ीरो टू फोर के बी लिखा जा सकता है उसे बोलते हैं वन एम बी यानी कि वन मेगाबाइट। और जहाँ पर one zero two four M B लिखा जा सकता है उसे बोलते हैं वन जी बी यानी वन गीगाबाइट। और one zero two four G B जहाँ होता है या जी बी का स्पेस होता है उसे बोलते हैं वन, वन टेराबाइट। ओके, इसके आगे दो तीन और हैं, बट अभी हम लोग जो यूज़ कर रहे हैं वो टेराबाइट तक ही यूज़ कर रहे हैं। हमारी हार्ड डिस्क टेराबाइट में आने लगी है, तो इसलिए मैंने ये यूनिट आपको बताया। इसका ये ध्यान रखिएगा, इसमें जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होता है वो ये होता है कि आपका स्मॉलेस्ट यूनिट कौन सा है, या फिर निबल पे भी क्वेश्चंस आ जाते हैं और कितने जीबी मिलकर कितने एमबी बनाते हैं, या इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं। तो आप अगर इसको अच्छे से समझ लेंगे तो आगे आपके लिए।